अलो दोस्तों इस वीडियो में जानेंगे कि Microsoft Word में जब हम कोई paragraph टाइप करते हैं तो उसमें पहला अक्सर को बड़ा केसे करें और इसकी setting केसे करते हैं इन सब के बारे में विश्तृत से जानेंगे कुछ मेंटर टाइप की अवाय है उसी मैं आपको setting करके बता देता हूँ जिसे अगर हमारे पास English का वरेड है तो हमें English को select कर लेना है और हमें insert में जाना है और यहां पर drop केस्ट का एक option है इस पर click कर देना है इसके बाद आपको इसमें दो design दे रखी है कि dropped है तो आप dropped को click कर देंगे इससे क्या होगा कि हमारा जो पहला अक्सर है वह बड़ा हो जाएगा यह वरेड में different line में आता है इसमें line भी change कर सकते हैं और setting में बता देता हूं इसमें आपको select कर लेना है और आपको चीए कि इसके नीचे कुछ भी नहीं आए और यह आग जाएगा फिर मैं वापिस drop case पर जाऊंगा option पर जाऊंगा और इसे इसे कर दूंगा तो यह आप इस तीन line में आ जाएगा और दो क TVs पे ज amazon जंगा इस पहट पंश जम एसे पांच लाइन में भी कर चार में भी कर सकते हैं यहां से आप से चेंज कर देंगे और 5 में कर देंगे तो यह 5न में हो जाएगा तीन लाइन ये और दो लैण ये और अगर आपको इसे 2 कर दीजिए और okay कर दीजिया, यह दो line में हो जाएगा, चाहिए उतना इसे बड़ा कर सकते हैं, और छोटा कर सकते हैं, यह line कर देता हूँ, और okay कर देता हूँ, आपस इसके setting में जाते हैं, और इस पर distance कितना रखना है, distance भी यहां से बड़ा सकते हैं, जो अक्सर है, वो कितीं दूर रह इसे okay कर देंगे, इस spacing दूर हो जाएगी, इससे यह अलगी effect आएगा, चिन पर double click करेंगे, और इसे none पर, इसके आमने सामने कुछ टेस्ट नहीं रहेगा, इस पर select कर लेंगे और okay कर देंगे, उसके सामने वाले जो भी टेस्ट पर उन्हें चाह जाएगे, इसे आगो कभी यही इसमें pictures होते हैं, दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को like, comment, share करके subscribe कर दीजी, धन्यवाद